Welcome to the box office collection show with Ajay Yadav. दोस्तों, आज के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन वीडियो में हम जानने वाले हैं बॉलीवुड फिल्म Purana Mandir का box office collection, life time world wide box office collection, budget verdict और फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों, Purana Mandir एक हॉरर थ्रिलर फिल्म थी जिसके स्टार कास्ट में थे मोनिस बहल, आरती गुप्ता, प्रदीप कुमार, पुनीत ईशर और सदाशिव अमरापुरकर। फिल्म को डायरेक्ट किया था तुलसी रामसे और श्याम रामसे ने। वहीं फिल्म को प्रोड्यूस किया था कांता रामसे ने। फिल्म की स्टोरी थी जेके आहूजा की और फिल्म का म्यूजिक था अजीत सिंह का। फिल्म को रिलीज किया गया था बॉक्स ऑफिस पे 19 अक्टूबर 1984 को। फिल्म का फर्स्ट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन था अस्सी हज़ार रुपये। फिल्म का फर्स्ट वीक कलेक्शन था 11 लाख रुपए और फिल्म का इंडिया में नेट कलेक्शन था एक करोड़ नब्बे लाख रुपए। साथ ही फिल्म ने कमाई की थी वर्ल्ड वाइड में दो करोड़ तीस लाख रुपए। इसी के साथ फिल्म का बजट था अंठावन लाख रुपए और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे ब्लॉकबस्टर की वर्डिक्ट मिली थी। इसी के साथ में फिल्म 1984 की उनतीसवें नंबर की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म थी और फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग है 6.4 आउट ऑफ 10। अब बात करते हैं फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें, तो इसके लिए भी एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। दोस्तों, फैक्ट नंबर वन, इस फिल्म में जो हवेली दिखाई गई है वो असल में महाराष्ट्र में स्थित है और इस हवेली का नाम नवाब पैलेस है। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों 1984 में लावारिस दिल्ली में री रिलीज हुई, लेकिन Purana Mandir उस समय इतनी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी कि पब्लिक लावारिस ना देख के बल्कि, बल्कि Purana Mandir देखने जा रही थी। फैक्ट, फैक्ट नंबर थ्री, ये फिल्म अनिरुद्ध अग्रवाल की डेब्यू फिल्म थी और इस फिल्म के बाद उन्हें काफ़ी पॉपुलैरिटी मिली थी और उनका कैरेक्टर सामरी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। फैक्ट नंबर फोर, इस फिल्म की पूरी शूटिंग कंप्लीट हो गई थी। सिर्फ और सिर्फ सामरी के कैरेक्टर की शूटिंग ही बची थी क्योंकि रामसे ब्रदर्स को कोई परफेक्ट एक्टर नहीं मिल रहा था और इसी बीच उनकी मुलाकात ही अनिरुद्ध अग्रवाल से, जिन्होंने इस फिल्म में सामरी का रोल प्ले किया। Fact number five, Ramsay brothers की फिल्मों में जो फेमस हॉरर म्यूजिक यूज होता है ना, वो इसी फिल्म में कंपोज किया गया था। फैक्ट नंबर सिक्स, इस फिल्म में अनिरुद्ध अग्रवाल का कैरेक्टर बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था सामरी, और इसी को लेकर रामसे ब्रदर्स ने 1985 में फिल्म बनाई थी सामरी, जो कि फिल्म रिलीज हुई थी थ्री डी में। दोस्तों, ये था आज का हमारा स्पेशल वीडियो फिल्म Purana Mandir पे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक।